दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह Dhoni को महान कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, IPL 2024 की नीलामी पर भारत ही नहीं बल्कि विदेशी खिलाड़ियों पर भी हुई जमकर धनवर्षा। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। IPL 2024 की नीलामी आज दुबई में आयोजित हुई, जिसमें IPL इतिहास का सबसे महंगा खिलाड़ी भी बिक गया। इस दौरान IPL के अंदर महेंद्र सिंह Dhoni, विराट कोहली और रोहित शर्मा से भी भारी भरकम रकम हासिल करते हुए दो खिलाड़ी IPL की दो मजबूत टीमों के अंदर शामिल हुए। तो आखिर कौन से हैं वो दो खिलाड़ी जिन्होंने रोहित शर्मा, विराट कोहली और महेंद्र सिंह Dhoni को सबसे महंगे खिलाड़ी होने की लिस्ट में पीछे धकेला, इस बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही में IPL 2024 की नीलामी में बिकने वाले टॉप 10 खिलाड़ियों के बारे में भी बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है IPL 2024 के अंदर आप किस टीम को सपोर्ट करते दिखाई देने वाले हैं, comment में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है IPL 2024 की नीलामी आज दुबई में आयोजित हुई, जहां पर 333 खिलाड़ियों की किस्मत पर दांव खेला गया। इस दौरान कई खिलाड़ी करोड़पति बने तो कई खिलाड़ी उम्मीद से ज्यादा रकम देकर IPL की तमाम टीमों में शामिल हुए। तो आइए जानते हैं कौन से 10 खिलाड़ी IPL के सबसे महंगे खिलाड़ी बन चुके हैं। दरअसल IPL इतिहास का सबसे महंगा खिलाड़ी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने शामिल किया है। आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया के महान तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क 2 करोड़ की बेस प्राइस के साथ टेबल पर आए थे, जिसकी 24 करोड़ 75 लाख की भारी भरकम में कोलकाता की टीम ने शामिल किया और IPL के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए। इसके अलावा दूसरे नंबर पर भी ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं, जो कि वर्ल्ड कप विजेता कप्तान रहे हैं। दरअसल इस साल वर्ल्ड कप विजेता कप्तान रहे pat cummins 2 करोड़ की बेस प्राइस पर आए थे, जिनको 20 करोड़ 50 लाख की भारी भरकम में हैदराबाद की टीम ने शामिल कर लिया और IPL इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने। इनके अलावा तीसरे नंबर पर डैरिल मिचेल, जो कि 1 करोड़ की बेस प्राइस पर टेबल पर आए थे, लेकिन इनको 14 करोड़ में चेन्नई की टीम ने शामिल किया। तो वहीं चौथे नंबर पर भारत के महान तेज गेंदबाज हर्षल पटेल शामिल रहे। दरअसल हर्षल पटेल 2 करोड़ की बेस प्राइस पर आए थे, जिनको 11 करोड़ 75 लाख में भारी भरकम रकम देकर पंजाब की टीम ने अपना साथी बना लिया। इतना ही नहीं, 1 करोड़ की बेस प्राइस पर टेबल पर आए वेस्टइंडीज के धाकड़ तेज गेंदबाज अल्जारी जोसेफ को 11 करोड़ 50 लाख रुपए में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम ने शामिल किया। इसके अलावा भारत के युवा तेज गेंदबाज शिवम मावी 50 लाख के बेस प्राइस पर आए थे, जो कि 6 करोड़ 40 लाख की भारी भरकम रकम हासिल करने के साथ अपने ही घरेलू शहर की टीम लखनऊ के साथी बन चुके हैं। इनके अलावा 7 नंबर पर वेस्टइंडीज के मौजूदा कप्तान और विस्फोटक बल्लेबाज rovman powell हैं, जिनको 1 करोड़ की बेस प्राइस से कई गुना ज्यादा रकम मिलते हुए 7 करोड़ 40 लाख रुपए में राजस्थान की टीम ने शामिल किया और IPL 2024 की नीलामी की शानदार शुरुआत की थी। हालांकि इसके बाद ऑस्ट्रेलिया के महान बल्लेबाज और फाइनल के man of the match Travis Head table पर आए थे, जो कि 2 करोड़ के बेस प्राइस के साथ टेबल पर आए, जिनका 6 करोड़ 80 लाख के भारी भरकम रकम में हैदराबाद की टीम ने अपना साथी बनाया। इसके अलावा भारत के महान तेज गेंदबाज उमेश यादव 1 करोड़ की बेस प्राइस पर आए थे, जिनको 5 करोड़ 80 लाख रुपए में गुजरात की टीम ने शामिल कर लिया। इसके अलावा साउथ अफ्रीका के महान गेंदबाज गेराल्ड गोएट्जी 2 करोड़ के बेस प्राइस के साथ टेबल पर आए और इनको 5 करोड़ के भारी भरकम के साथ मुंबई की टीम ने अपना साथी बना लिया और ऐसे में अब ये 10 खिलाड़ी आईपीएल में छाप छोड़ने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस बार का आईपीएल कौन सी टीम अपने नाम कर सकती है? comment में जरूर बताइए।
यहाँ तक कि दुनिया भर के दिग्गज तो होश ही उड़ गए। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो युवराज सिंह ने कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि हमारे जमाने में तो रकम कुछ भी नहीं थी, अभी तो आने वाले समय में इतना पैसा इन खिलाड़ियों को मिलेगा जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा। और यही हो रहा है। 20 करोड़ रुपए केवल एक खिलाड़ी को देना, इतने में हैदराबाद 4 से 5 खिलाड़ी बेहतर खिलाड़ी खरीद सकती थी, लेकिन उनकी सोच कुछ और ही थी। मैं हैरान हूं कि कमिंस को इतनी बड़ी रकम मिल गई। तो वहीं एबी डिविलियर्स का मानना है कि मैंने सोचा था 17 या 18 करोड़ रुपए किसी को मिलेंगे, लेकिन 20 करोड़ रुपए से ज्यादा कीमत कमिंस को मिली है। इस बात को पचा पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, लेकिन यही होता है जब आपके पास पैसे होते हैं तो आप किसी भी खिलाड़ी पर खर्च कर देते हैं। हो सकता है कि सभी को यह बात बुरी लगे, लेकिन कमिंस 20 करोड़ के हकदार नहीं थे। लेकिन दोस्तों, उनके देश के महान कप्तान रिकी पॉन्टिंग का कहना है कि वेल्डन कमिंस, यह साल आपका है। पहले अपने देश को वर्ल्ड कप दिलाया और अब आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी बने। निश्चित तौर पर आप इसके हकदार थे। हैदराबाद ने आपको अपनी टीम में शामिल कर बिल्कुल सही किया, आपको बहुत बहुत बधाई। तो वहीं शोएब अख्तर का कहना है, माशाअल्लाह मुझे तो भरोसा ही नहीं हो रहा है कि इतने पैसे भी होते हैं। पैसों में आईपीएल अंधा हो गया है और दिखाई नहीं देता कि किस खिलाड़ी की असली कीमत क्या है। 20 करोड़ में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान को खरीदना अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मारने जैसा था। हैदराबाद ने बहुत बड़ी गलती की है, मुझे नहीं लगता कि इसका उन्हें कोई भी फायदा मिलेगा। फिर भी कमिंस को मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने इतना पैसा कमाया। यहां तक कि महेंद्र सिंह Dhoni का मानना है यह थोड़ा शॉकिंग था कि कमिंस को 20 करोड़ रुपए मिले हैं, लेकिन उन्होंने वर्ल्ड कप जीता है। ऐसे में फ्रेंचाइजियों ने उन पर भरोसा जताया। सभी के पास पैसे थे तो उन्होंने कमिंस को दे दिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमने पहले भी देखा है कि कई ऐसे खिलाड़ी बड़ी बड़ी कीमतों पर बिके हैं जो उसके हकदार नहीं थे। बहुत बहुत बधाई हो कमिंस, उम्मीद है कि आप अपनी कीमत के मुताबिक प्रदर्शन कर पाएंगे। तो वहीं दोस्तों अंत में काव्या मरन का कहना है कि कमिंस वर्ल्ड कप विनिंग कप्तान है, हम उन्हें अपने खेमे में शामिल करना चाहते थे, इसलिए हमने उन्हें इतनी बड़ी रकम दे दी, उसमें हमें बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा है। हमें लगता है कि वो हमें इससे भी बेहतर रिजल्ट लाकर देंगे। Welcome Cummins, हम आपको पाकर बहुत खुश हैं। तो दोस्तों सच में हर कोई हैरान है। तो वहीं काव्या मरन खुश हैं और कमिंस को उन्होंने अपना बनाया। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि कमिंस को इतनी बड़ी कीमत मिलनी चाहिए थी? आप इस पर क्या सोचते हैं, हमें नीचे comment करके जरूर बताएं।
220 करोड़ 50 लाख में बिकते ही आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे प्लेयर बनते ही काव्या मरन से लेकर हैदराबाद की टीम और भारत देश के लिए कुछ ऐसा कह गए ना pat cummins कि सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। आखिरकार कैसे सबसे महंगे प्लेयर बन गए pat cummins और उसके बाद अपने बयान में क्या बोले, उनके खास बयान का वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है, pat cummins, Dhoni और रोहित शर्मा में सबसे बेहतर खिलाड़ी और कप्तान कौन बनेगा आईपीएल का, नीचे comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों कहते हैं कि आईपीएल दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग है, इसका कोई मुकाबला नहीं।
लेकिन आज कई सालों बाद इसका असली प्रमाण सामने आया है, क्योंकि इसमें लगी है दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट में खिलाड़ी को खरीदने की बोली। अब तक तो आपने महेंद्र सिंह Dhoni, युवराज सिंह, रोहित शर्मा और विराट कोहली को 16, 17, यहां तक कि 18-18 करोड़ में बिकते हुए देखा और इतनी ईयरली फीस चार्ज करते हुए भी देखा है। लेकिन अब इन सब को पछाड़ने वाला एक ऐसा कप्तान आ चुका है जिसके नाम केवल आईसीसी ट्रॉफीज होती हैं। आपने सही पहचान लिया, हम बात कर रहे हैं डब्ल्यूटीसी के विनर, हम बात कर रहे हैं 50 ओवर वाले वर्ल्ड कप के विनर pat cummins की। दोस्तों, pat cummins एक खिलाड़ी नहीं, अपने आप में एक टीम है। और जब एक टीम दूसरी टीम के साथ मिलती है ना, तो दोनों जीत ना पाए ऐसा हो नहीं सकता। pat cummins एक विनर मेकर खिलाड़ी हैं जो जानते हैं कि किस तरीके से टीम को बनाना है ट्रॉफीज जीतने के लिए। और पिछले कुछ सालों में इनकी आईपीएल के प्रदर्शन पर ना कोई सवाल तक नहीं उठा सकता और कप्तानी पर तो कतई भी नहीं। शायद हो सके कि ये T20 world cup भी हमें जीतते हुए नजर आए और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए ipl auction में ये जैसे ही उतरे, इनके नाम की पुकार लगी ना, तो करोड़ों रुपए ऐसे लगने लगे कि मानो कोई ऐसा खिलाड़ी आ गया हो जिस पर हर कोई दाव लगाना चाहता है। और वाकई में pat cummins ने काम भी तो ऐसे किए हैं, इसलिए दोस्तों रकम तो मिलनी ही थी। लेकिन अंत में चली SRH और RCB की इस लड़ाई को जीता SRH की मालकिन काव्य मरन ने, जिन्होंने 20 करोड़ 50 लाख रुपए लगाकर इस दिग्गज को अपने नाम कर लिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि ये अब तक की लगाई गई सबसे बड़ी बोली है आईपीएल के इतिहास में। इन्होंने Dhoni, युवराज, रोहित तक को पछाड़ दिया है, इनफैक्ट कोहली को भी। लेकिन pat cummins ने SRH जैसी टीम के कप्तान बनने के बावजूद भी ना कुछ ऐसा कह दिया उनके लिए कि सुनकर शायद काव्या मरन तो बहुत खुश होगी। दोस्तों, आपको बता दें, सबसे महंगे खिलाड़ी बनते ही pat cummins ने अपने बयान में कहा, ये मेरे लिए वाकई में किसी सपने से कम नहीं है। एक दिन के अंदर इतनी धनराशि कमा पाऊंगा कभी सोचा नहीं था। लेकिन सच बात तो यह है कि इस एक दिन को हासिल करने के लिए कई सालों की मेहनत लगी है, जिसको मुझे लगता है कि आईपीएल में अच्छे से परखा भी गया है और उसे उस बात की बख्शीश भी मिली। चाहे SRH की टीम हो या फिर RCB की टीम या कोई भी टीम क्यों ना होती, मुझे जो कोई भी चुनता मैं बस हमेशा उस टीम के लिए बेहतर से बेहतर करता। और अब क्योंकि मुझे सनराइजर्स हैदराबाद ने चुना है तो सबसे पहले इस टीम के ओनर काव्य मरन को दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा। ये वाकई में एक बहुत बड़ी रकम है मेरे करियर में मेरे लिए। लेकिन इस रकम से भी ज्यादा मैं ये कहना चाहूंगा कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम अब आप तैयार हो जाइए आईपीएल की ट्रॉफी को उठाने के लिए, क्योंकि जब मैं आपकी टीम के साथ कदम रखूंगा ना मैदान में, तो कोई माइकलाल हमें हरा नहीं पाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को मैं जिताकर रहूंगा। दोस्तों, ये वो खिलाड़ी बोल रहा है जिसने वर्ल्ड कप जिताया है, तो मानना तो पड़ेगा ही इनकी बातों को। लेकिन आप सभी का क्या मानना है, क्या pat cummins वाकई में सनराइजर्स हैदराबाद में जाकर खुश रहेंगे या नहीं, या इन्हें किसी और टीम का कप्तान बनना चाहिए था, या इन्हें जरूरत से ज्यादा ही पैसे मिल गए? अपनी राय नीचे comment में बताइएगा।
दिसंबर को दुबई में होने वाली और अब से कुछ ही समय बाद शुरू होने वाली है आईपीएल 2024 की नीलामी से पहले आईपीएल 2024 काफी सुर्खियों में आ गया है, जहां पर मुंबई इंडियंस की टीम ने क्रिकेट के मैदान के बाहर सनसनी मचा दी है। दरअसल नीलामी के पहले रिटेन प्लेयर्स की सूची के दौरान उन्होंने गुजरात की टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या को अपनी मुंबई इंडियंस की टीम में ट्रेड के जरिए शामिल किया और नीलामी के चंद दिनों पहले आईपीएल इतिहास के सबसे खतरनाक कप्तान रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस की टीम में कप्तानी से हटा दिया गया और हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया। तो अब इसके बाद पूरे क्रिकेट जगत में बवाल मचा हुआ था। ऐसे में अब नीलामी के शुरू होने से पहले मुंबई की टीम के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा की एंट्री रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की टीम के अंदर हो रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पता चला है कि रोहित शर्मा को बेंगलुरु में शामिल करने के लिए विराट कोहली बातचीत कर रहे हैं। विराट कोहली का आग्रह करने के कारण अब रोहित शर्मा बेंगलुरु की टीम में शामिल होते हुए दिखाई देने वाले हैं, जो बेंगलुरु की टीम की तरफ से खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। क्योंकि रोहित शर्मा को शामिल करने के लिए बेंगलुरु की टीम किसी भी हद तक जा सकती है, क्योंकि बेंगलुरु की टीम के पास भारतीय खिलाड़ियों का जमावड़ा काफी कम है। ऐसे में अगर रोहित शर्मा टीम में आ जाएंगे तो विराट कोहली के साथ मिलकर बेंगलुरु को पहला खिताब दिलाने का प्रयास करेंगे।